अस्सलाम वालेकुम। आज हम BODMAS पढ़ेंगे, ठीक है। आज का लेक्चर अली, ALI BAKHSH की तरफ से दिया जा रहा है। चैनल का नाम ALI BAKHSH academy। आज हम लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं BODMAS, ठीक है। पहले आप ये जान लें कि BODMAS का फुल फॉर्म क्या है, उसकी एब्रीवेशन क्या है। B O D M A S, ठीक है। इसकी एब्रीवेशन आज हम पढ़ेंगे। तो बी का मतलब है ब्रैकेट। BODMAS में हम हमेशा ब्रैकेट को पहले सॉल्व करेंगे, ठीक है। उसके बाद आ जाती है ऑपरेशन। ऑपरेशन के बाद जो टर्म आ जाती है वो डिवीज़न, फिर हम डिवीज़न को सॉल्व करेंगे, ठीक। उसके बाद मल्टीप्लिकेशन, ठीक हो गया। फिर उसके बाद एडिशन, एडिशन के बाद सब्सट्रैक्शन। BODMAS का ये रूल है कि हम पहले ब्रैकेट, ब्रैकेट के बाद ऑपरेशन को सॉल्व करेंगे, उसके बाद डिवीज़न, डिवीज़न के बाद मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिके बाद मल्टीप्लिकेशन के बाद एडिशन, एडिशन के बाद सब्सट्रैक्शन। ब्रैकेट के टाइप आ जाते हैं, जैसे कि ब्रैकेट के कुछ टाइप्स हैं कि ऐसे ब्रैकेट आ जाता है, ठीक है। उसके बाद यूँ, और उसके बाद ये। पहले हम इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, उसके बाद इसको और फिर इसको, ठीक हो गया। अब आइए हम इस जो सम हम लिखा हुआ है उसको सॉल्व करते हैं। थ्री अपान ट्वेंटी फाइव, ऐसे आप इसको लिख लें, थ्री अपान ट्वेंटी फाइव प्लस की निशानी। हमेशा हम क्या करेंगे, ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है ना ब्रैकेट, ब्रैकेट को हमेशा सॉल्व करेंगे। तो एट अपान थर्टी फाइव आप ऐसे इसको दे दें। अब यहाँ डिवीज़न है तो उसका रेसिप्रोकल करेंगे तो मल्टीप्लाई आ जाएगा ट्वेंटी वन अपान फोर, ठीक है। फिर मल्टीप्लाई सेवन अपान थर्टी, आसान है। चलें फर्दर सोल्व करते हैं। Three upon twenty five plus, अब टू फोर दा टू, सॉरी एक, अ, अगर चार को एक बार आप डिवाइड करेंगे चार के साथ तो इसका वन ही आ जाएगा। टू फोर दार एट, ठीक है। थ्री सेवन दार ट्वेंटी वन, फाइव सेवन दार थर्टी फाइव। तो यहाँ पर जो आ जाएगा वो आ जाएगा दो को तीन से डिवाइड कर दें, सॉरी मल्टीप्लाई कर दें, सिक्स, पाँच को पाँच के साथ, पाँच को एक के साथ पाँच, मल्टीप्लाई सेवन अपान थर्टी। ये ब्रैकेट यहाँ पर ख़त्म हो गया, ठीक है। अब उसके बाद three upon twenty five plus अब क्या करेंगे कि हम पहले इनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। छः को छः थर्टी के साथ मल्टीप्लाई हो सकता है, यहाँ पर छः ख़त्म हो गया, पाँच छः हज़ार थर्टी। अब ये कम प्राइम नंबर्स हैं, ये सॉल्व नहीं हो रहे, तो हम क्या करेंगे कि एक को सात के साथ मल्टीप्लाई करेंगे सात, पाँच को पाँच के साथ मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी फाइव। ठीक है, फर्दर सॉल्व करते हैं। अब हम क्या करेंगे, सॉरी ट्वेंटी फाइव है ये, इनको मज़ीद सॉल्व करेंगे। अगर माइनस होगा प्लस होगा तो हम उसका एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम निकालने का तरीका है, अगर यहाँ सेम नंबर थे तो ट्वेंटी फाइव, एलसीएम आप ऐसे निकाला करें, ट्वेंटी फाइव ऐसे आप दे दें, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर दें एक बार, मीन्स कि उसकी इसका जो एलसीएम निकलेगा वो ट्वेंटी फाइव ही निकलेगा। ठीक है, ट्वेंटी फाइव ठीक हो गया, सॉरी ट्वेंटी फाइव और थ्री प्लस सेवन, तो थ्री सेवन को आप प्लस कर देंगे तो टेन आ जाएगा जवाब। टू फाइव यहाँ पर सेम रहेगा, तो टू फाइव ज़ार टेन, फाइव फाइव ज़ार फाइव, तो इसका जो फाइनल आंसर आ जाएगा वो टू अपान फाइव आ जाएगा। ठीक है, ये इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। ऐसे ही हम कुछ सिंपल एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। अब ये जो हमें सम दिया गया इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, अब BODMAS का जो रूल है वो है कि हम पहले ब्रैकेट पर, यहाँ पर ब्रैकेट नहीं तो डिवीज़न को सॉल्व करेंगे, ऑपरेशन भी नहीं है, डिवीज़न को सॉल्व करेंगे। तो फिफ्टी को आप ऐसे ही दे दें प्लस, अब फाइव और सॉरी यहाँ फिफ्टीन है, फिफ्टीन को अगर हम डिवाइड करेंगे तो आंसर हमारा आएगा थ्री। ठीक है, मल्टीप्लाई आप ऐसे ही इसको दे दें, सेम आप फिफ्टीन यहाँ पर लिख लें और प्लस थ्री और टू को मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि BODMAS में डिवीज़न के बाद हम हमेशा मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करेंगे। तो थ्री टू ज़ार सिक्स फिफ्टी, फिर जो एक ही ऑपरेशन बची है वो है ऐड करना। सो हम इन दोनों को ऐड करेंगे, फिफ्टीन और सिक्स कितने हुए ट्वेंटी वन, तो हमारा जो फाइनल आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा ट्वेंटी वन। ऐसे ही कुछ ये नेक्स्ट एग्जाम्पल हम सॉल्व करते हैं। जो हमारा थर्ड सम है वो ये है, ठीक है, twenty five multiply five divide ten plus six. तो BODMAS के मुताबिक हम पहले डिवीज़न को सॉल्व करेंगे। ट्वेंटी फाइव आप ऐसे ही दे दें, ठीक है, मल्टीप्लाई की निशानी दे दें, फाइव और टेन मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है, अगर हम दोनों को मल्टीप्लाई करें, सॉरी डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा टू प्लस सिक्स, आप ऐसे सेम इसको रख दें।
अब हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई को सोल्व करेंगे according to the rules of BODMAS. तो 25 मल्टीप्लाई बाय 2 कितना आंसर आएगा, 50, प्लस आप ऐसे दे दें 6, और 50 और 6 कितने हुए, 56। तो हमारा जो राइट आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा 56। ठीक है।